स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। सना मकबूल की कैप्टनसी को मैनिपुलेट करने में लगे हुए कुछ लोग, जिसकी वजह से आपको दिखेगा कि बहुत सारे लोग ऐसे दिखाएँगे कि हमें बहुत दिक्कत है उसकी कैप्टनसी से, जैसे साई हो गया, अरमान, सुल्तान, रणवीर जी। अब मैं आपको थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट देती हूँ और समझा देती हूँ कि क्या हुआ। देखिए, आपको क्या दिखाया जाएगा दैट वो हमेशा अपने दोस्तों को फेवर करती है है ना? रणवीर जी भी यही कहते हैं। और इनिशियली तो वो मुझे सही लग रहे थे कि हाँ मतलब विशाल ने भी समझाया। देखिए, सबसे बढ़िया बात होती है कि अगर आप गलत हो तो आपके दोस्त आपको समझाए तो ऐसा लगता है कि ये ग्रुप गलत नहीं है, ये सेल्फ ऑब्सेस्ड नहीं है। वहीं दूसरी ओर मैंने रणवीर जी को फिर भी एक बार देखा है, अरमान को बहुत हल्का सा टोकते हुए, बहुत हल्का सा टोकते हैं, वो ज़्यादा नहीं, बट अरमान और कृतिका तो कभी अपनी गलती मानते ही नहीं। अब सना मकबूल की गलती मुझे लगी कि हाँ भाई उसने ऐसे क्यों बर्तन वाला, अच्छा आप सुनिएगा पूरा कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि आपको लगेगा इनिशियली वो गलत है, बट पूरा आप सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा ये लोग कर क्या रहे हैं। सो, सबसे पहले नेजी ने बोला कि मुझे बर्तन वाली ड्यूटी नहीं चाहिए, तो सना गई और उसने बोला नहीं मैं दूसरी ड्यूटी दे रही हूँ उसको, मैं वो ड्यूटी नहीं दे रही। तो अरमान पीछे पड़ गया बिकॉज उसकी आदत है, आप लेफ्ट बोलोगे वो राइट बोलेगा, आप राइट बोलोगे वो लेफ्ट बोलेगा। वो बहुत बदतमीजी से बोलता है जो भी कुछ बोलता है, क्योंकि उसको अंदाजा है कि उसकी बदतमीजी कोई सुनेगा नहीं, तो वो रणवीर जी को कन्वीनियंटली आगे कर देता है कि आप, हालांकि मैं बोलूंगी लॉन्ग टर्म में ये रणवीर जी को भी जरूर धोखा देगा, हंड्रेड परसेंट लिख के ले लो, मैं कोरे कागज पे लिख के दे रही हूँ। रणवीर जी मकबूल को पसंद नहीं करते सिंस डे वन, और वो दिखता है। और जब ड्यूटीज की बात आई तो उन्होंने क्या बोला कि आप नेजी को बर्तन से नहीं हटा सकते, ये क्या मतलब हुआ, वो नहीं करेगा, वो करेगा, वो करेगा एंड ऑल। मैं आपको एक चीज कहना चाहूंगी कि एक बार मकबूल अपने में वो ड्यूटी ले लेती है, पर वो कभी दुश्मनी की आड़ में या फिर दुश्मनी निकालने की आड़ में वो कभी अरमान को, कृतिका को ड्यूटी नहीं सौंपती कि अगर बाथरूम वाली ड्यूटी विशाल नहीं कर पा रहा था, she said I will take it. उसने ये कैप्टन होते हुए, इनफैक्ट अगर आपको पता ना हो, जिन लोगों ने देखा होगा उनको पता होगा, प्रीवियस सीजन्स में देर वर टाइम जब कैप्टन कोई ड्यूटी नहीं करता था और अगर ड्यूटी कर देता था तो उस पर उसको सजा मिलती थी कि you are not suppose to do any duty. Maqbool का कम से कम ये है कि भाई दोस्त नहीं कर रहे तो मैं कर लूंगी वाली बात, पर वहां पे रणवीर जी ने उसको गलत दिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ी, वो मुझे एक बार को गलत लगी भी। अब हम अगले दिन सुबह का करते हैं जब नेजी ने नॉमिनेट करा कृतिका को, उसके बाद
मैं नहीं बना मैं नहीं बनाऊंगी नेजी के साथ मेरी ड्यूटी मैं नहीं बनाऊंगी, मुझे नहीं पता रणवीर जी मेरी ड्यूटी हटवाई है, मैं क्यों बनाऊं?
एक तो बदतमीज इतनी है, सबको सबकी बदतमीजी दिखती है, शिवानी की बदतमीजी, मकबूल की बदतमीजी, विशाल की बदतमीजी, कटारिया की बदतमीजी, पर किसी को कृतिका की बदतमीजी नहीं दिखती।
नेजी भाई, नेजी भाई आपने मुझे नॉमिनेट कर दिया, आपके क्या समझ घुटनों में, आपका दिमाग घुटनों में?
इस बात पे कोई क्यों नहीं बोला कि तू बदतमीजी क्यों कर रही है? नॉमिनेशन है, किसी ना किसी को तो करना ही है। हाँ तेरे पति ने उसको करा तो टिट फॉर टैट वो करेगा। ये आज तक विशाल की बात पे उसको नॉमिनेट करती जा रही है, जब विशाल के साथ उसका उठना बैठना बोलना कुछ भी नहीं, उसके बाद भी she wants to nominate Vishal.
और कोई उसको दिखता ही नहीं। और विशाल को एक टारगेट बना लिया, वहीं पे अगर नेजी ने कर दिया हाँ उसका कारण बिल्कुल सही था कि भैया वो नहीं कर सकता तो मैं उसकी बीवी को करूँगा। और वो कहती है,
मैंने आपको कॉफ़ी दी, मैंने आपको चाय दी, मैंने आपको कॉफ़ी दी, मैंने आपको चाय दी।
तो उसने सही बात बोली कि भाई ये सब कुछ जो तुम कर रही थी इट वॉज़ फॉर नॉमिनेशन क्योंकि नॉमिनेशन एक गेम के बेसिस पे होती है कि अभी क्या पॉलिटिक्स चल रही है, अभी क्या सिनेरियो चल रहा है घर में। उसको यही लगा कि भैया बिना बात को अरमान आ गया। अब मैं आपको बता देती हूँ एक और बात, फिर मैं मेन पॉइंट पे आऊँगी, ठीक है? अरमान क्या कहते हैं, नेजी तू कैसा है नेजी, तुझे शर्म नहीं आई? हाँ मैं कहती हूँ कि नेजी बेशर्मों की तरह एप्पल खा रहा था चंद्रिका का जो वो घर में रह गया था, राइट? पर आप मुझे ये बताएं, सूटकेस दो थे और बाथरूम एरिया में सूटकेस उठाने के लिए वहां पे उस टाइम पे दो लोग थे, एक अरमान और एक साई। अरमान से क्यों सूटकेस नहीं उठा? और वो जो कोल्हू का बैल घर में इन लोगों ने बना रखा है शिवानी को, जिससे लिटरली ये कितना काम करा सकते हैं कराते हैं, वो लड़की वैसे तो सबके लिए बदतमीज है, बट फेवर लेने के टाइम पे, मेहनत कराने के टाइम पे वही लड़की याद आ जाती है और वही लड़की भाग के जाती है, हम जाएंगे भैया, हाँ बताओ हम उठाते हैं। पर भैया क्यों वीआईपी बन रहा था, भैया से क्यों नहीं उठा? चौथा बंदा क्यों आएगा? दो बैग दो आदमी उठा लो ना। शिवानी आगे बैग उठा रही है और ये पीछे प्रधान की तरह चल रहा है, वो भी गलत था। Now coming to the main point, Ranveer ji कैसे कृतिका की साइड ले सकते हैं कि नॉमिनेशन की वजह से मैं ये ड्यूटी नहीं करूंगी, चेंज करवाओ। एक दिन पहले ये बात तो हुई थी कि फेवरिज्म नहीं चलेगा, नेजी की ड्यूटी नहीं बदलेगी, नेजी अगर बर्तन नहीं कर सकता तो नहीं और उसको और कोई ड्यूटी नहीं मिलेगी, उसको बर्तन ही करना पड़ेगा, राइट? तो उसके बाद जो उसको ड्यूटी मिली थी उससे उसको हटा के आ, क्यों निकाला जाए, उसको कुछ और क्यों ड्यूटी दी जाए? क्योंकि कृतिका सड़ गई, कृतिका को नहीं करनी है ड्यूटी, तो फिर ये फेवरिज्म जो रणवीर जी की तरफ से था उसको इम्प्लीमेंट क्यों करेगी मकबूल? अगर मकबूल अपने दोस्तों के लिए कोई डिसीजन लेती है वो गलत है, तो फिर इस कृतिका के नॉमिनेट होने पे जिसका लेना देना ही नहीं है ड्यूटी से, कि वो खाने बनाने से कुछ है लेना देना, क्या ड्यूटी करते टाइम नेजी ने कभी कोई इशू क्रिएट करा? सबसे बढ़िया बात नेजी की ये है कि जितना काम उसको देते हो वो उतना कर देता है, ना उसका ऊपर ना उसका नीचे। जब चंद्रिका वाली बात सुबह खत्म हो गई, ताली बजा के बोल रही थी कृतिका,
वेरी गुड नेजी भाई, अपनी बात आप मान गए हो, आपने सॉरी बोला, ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है।
तो उसके बाद नेजी की ये बात उठा के अरमान ने उसको क्यों नॉमिनेट करना था? और अगर नेजी कोई बात दिल पे लगी तो उसका हक है, वो जिसको चाहे नॉमिनेट करे। और बिग बॉस इतने बायस क्यों है टुवर्ड्स अरमान एंड कृतिका? अरे बिग बॉस, आपकी टास्क को ढंग से ना परफॉर्म करे, आप तो गुस्से वाली आवाज़ में भड़क के दूसरे को एकदम हड़का देते हो। जैसे अदनान अगर रोटियां सेक रहा था, अपनी ड्यूटी कर रहा था, तो उस पर भी आपने कह दिया you are not participating in the discussion बाहर वाले का, और उस हवाले से आपने उसको डांटा। बट जब कृतिका ने वो फोम लेके हल्की सी नाक पे टच कर दी, क्यों क्यों नहीं कोई उसके, चलो विशाल का मैं समझ सकती हूँ कि विशाल दूर रहता है, अच्छा है भैया, उसके लिए भी अच्छा है, बट जब नेजी को लगाना था, क्यों हर किसी ने अपने मुंह पे भर भर के लगाया?
मैं खुद लगाऊंगी, मैं दे दो।
मकबूल ने हैट्स ऑफ अपने मुंह पे पूरा पूरा फोम उसने लगवाया, बट कृतिका कौन सी वीआईपी है कि उसको फोम नहीं लगाया गया और उसने लगाने नहीं दिया। दिस टास्क वॉज कि फोम लेके उसके मुंह पे लगाना है, फिर नॉमिनेट करना है, but she acted very smartly with Naezy. और अरे भाई, ये इतना फेवरिज्म होगा ना पॉइंट पॉइंट पे।
मैं लगाऊंगी, पिक दे दो।
आज की लाइव टास्क में बता देती हूँ, थोड़ा सा आपको स्पॉइलर दे देती हूँ। अगर आपको नहीं जाना आप स्किप कर सकते हैं। बट जो लाइव टास्क थी टेस्ट ट्यूब दिया सबको, सबके नाम का, और आपको एक एक करके खाली करना है। लास्ट में जिसकी टेस्ट ट्यूब बची वो जीत गया। आप मानोगे? कैन यू इमेजिन कृतिका की टेस्ट ट्यूब साई को, रणवीर की टेस्ट ट्यूब शायद अरमान को, और अरमान की टेस्ट ट्यूब, ये तो मुझे कॉन्फिडेंटली याद है, अरमान की टेस्ट ट्यूब रणवीर को। वाह भाई वाह। Round of applause for the Bigg Boss team आप फेयर कर ही नहीं रहे हो। दुश्मनों को एक दूसरे की दो ना, एक दूसरे की दो। मैं ये नहीं कहती कि मकबूल की विशाल को दे दो ना। अगर आपको ये करना है ना कि आप पूरे ग्रुप को side Kataria side Vishal side Maqbool side और तो और शिवानी की नेजी को दे दी। This was all well thought of और ये गलत है। ऐसे नहीं कर सकते। इन्हीं चक्करों में तो लड़ाइयाँ होती हैं, ठीक है? लड़ाई कराना आपका फॉर्मेट है, मैं मान सकती हूँ। बट इतना अनफेयर गेम मत करो। अगर इतना ही करना है तो हाथ में फिर ट्रॉफी दे दो इसके।
वैसे भी एक्सेप्शन तो क्रिएट हो ही गई अरमान के लिए। और तो और ये टेस्टी वाला टास्क भी उसको दिमाग में रख के बनाया गया था।
तो मैं यही कहना चाह रही थी मेन पॉइंट यही है मेरा कि जब ये ड्यूटी किसी अपने दोस्त को देती है तो तुम फेवरिज्म कर रही हो, तुम क्यों बदल रही हो? पर वही अगर कृतिका या अरमान ड्यूटियाँ बदलवाते हैं बार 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 तो वो सही है, वो उनका हक है। रणवीर जी बहुत अनफेयर हो रहे हैं। मज़े की बात तो ये कि इनको लगता है कि अरमान उनका बहुत सगा है। ये वक्त उनको बताएगा कि कितना बड़ा आस्तीन का सांप है अरमान मलिक। और इसके अलावा मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहती हूँ। आज भी जो लड़ाई हुई है, जो एपिसोड में दिखी है मकबूल की और अरमान की, वो लड़ाई ना होती अगर अरमान प्रधान ना बनने जाता। ऑलरेडी सुल्तान की बात हो चुकी थी, फिर अरमान चला गया। ऐसे कैसे तू उसको ड्यूटी अब यहाँ पे मुझे एक चीज़ बताइए, अदनान को उसने ड्यूटी दे दी। अब सुल्तान को इशू है, तुम बैलेंस आउट करो भाई, किसी और को तो दिक्कत ही नहीं है। अगर मैं आपको लिख के दे रही हूँ, आला को कोई नहीं दिया होता ना साथ में ड्यूटी करने के लिए। आपने मुझे क्यों ऐसे करा मेरे साथ? मुझसे क्या आपको तकल्लुफ़ात है? मुझे ये तो बताएँ, ऐसे मत करें। और उसके बाद अदनान को दे दिया तो आप मुझे क्यों कोई और देंगे मदद को? मैं तो अपने आप ये सारे तकल्लुफ़ात अपने सर पे उठा के घूम सकती हूँ। तो इतना इरिटेटिंग हो जाता है कि अगर कभी लाइफ पे मुझे दिख जाती है ना, मैं लाइफ बंद कर देती हूँ because I know एक घंटे तक फालतू की शायरी चलेगी। इसे मैं पकाऊ जोक भी नहीं कहती। पकाऊ जोक वो होता है जो सुन के एक बार इंसान स्मर्क करके आगे बढ़ जाता है। इसको तो कुछ आता ही नहीं। अगर दो वर्ड राइम करने से शायरी बननी होती ना तो फिर तो हर कोई दूसरा बंदा शायर होता। ये राइमिंग करना इज़ नॉट शायरी। शायरी में कोई मतलब होता है है ना? और चार उर्दू के वर्ड डाल दो, इख्तलाफात और आपकी नज़ाकत और आफत, और भाई रहने दे। नेजी ने पानी पानी कर दिया इसको। जब उससे पूछा चार शब्दों का मतलब और कहकशां का मतलब पूछा, एनू नहीं पता सी। तो उधर ही क्लियर हो गया कि कितनी आला है ये उर्दू में। मुझे इससे कोई तकलीफ़ नहीं है बट ये जो इसने बिना बात का सुबह सुबह शुरू करा, भाई तुम्हारे को अगर इशू है इतना, तुम चिड़चिड़ी उठी हो तो मतलब सबकी तुम मॉर्निंग ख़राब कर दो। और मकबूल से कहती मुझे कोई दिक्कत नहीं है मकबूल से, बट सारी प्रॉब्लम क्रिएट करती है पीछे पीछे बैठ के, यही मकबूल के हवाले से।
अरमान को भड़का दिया, वो आ गया, भड़क गया, उसके बाद कहती है, अरमान जी, मैंने कहाँ कहा था आपको कि आप आए, ऐसे क्यों करा आपने? फिर अरमान कहता है, ये ले, तेरी साइड लू तो दिक्कत, ना लू तो दिक्कत। तो अरमान प्रधान बन के पछता गया वैसे, बहुत बढ़िया हुआ, उसी को साइड लगा दिया था इसने, सुल्तान ने। मतलब अदनान को ड्यूटी देने पे क्यों भड़क रहे हो? उसने ये तो नहीं, उसने बस इतना बोला फ़र्स्ट डे है let him go through the house क्योंकि एक बहुत पते की बात बताऊँ, रणवीर जी के साथ वो दे रही थी बर्तन। रणवीर जी ने साफ़ मना कर दिया I don't know him मुझे नहीं चाहिए let let me know him well और उसके बाद मैं बर्तन की ड्यूटी लूँगा क्योंकि मुझे अनकंफर्टेबल होगा, मुझे कोई और दो। यही विशाल होता, कटारिया या शिवानी या फिर अब अदनान तो पता है क्या बोलते हैं रणवीर जी, तुम ना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बायस हो रही हो मकबूल, तुम बहुत बुरी हो। चौबीस घंटे सुबह से लेकर रात तक उस लड़की के चार दिन कैप्टनसी के निकालने मुश्किल कर दिए लोगों ने। वो अपने दोस्तों को कंसिडर नहीं कर रही, वो अगर वो कुछ मना करते करने से तो वो खुद कर रही है। ये देखो, वो किसी पे डाल नहीं रही है। और आपको पता है, आज भी मैं ड्यूटी का देख रही थी शिवानी के साथ, शिवानी आपको पता ही नहीं है, मैंने आज लाइव में ये बात नोटिस करी,
शायद भगवान चाहते थे कि उसी टाइम में स्विच ऑन करूँ लाइव।
एंड I was shocked. ये लोग कहते हैं हम खाना बनाते हैं, हम नहीं भैया, ये दाल लिटरली सीटी के लिए रख देता है। शिवानी ने सब्जी बनाई और उसके बाद कृतिका कहती है, शिवानी मैं ना तेरी मदद करूंगी आटे ना, आटे को गूंदने में, ठीक है, आ, आ, मैं आटा आटा निकाल के दे दूँ तुझे, तो आटा गूंद दियो। बेसिकली आटा निकाल के देना और उसकी पलोथन छिड़क देना वो मदद होती है, और तू ना तेरा काम बस गूंदने का रह जाएगा, ठीक है। और आप विश्वास नहीं करोगे, अरमान जाके सोफे पे बैठ गया, सीटी पे लगा के दाल को कुकर पे चढ़ा के, और उसको कहता है कृतिका जा तू मेकअप कर ले जा। हैं मेकअप कर ले जा? एक दिन पहले कहते हैं मैं परोसूंगा नहीं। भाई तुमने तो बोला था अब नेजी भाई को पता लगेगा जब मैं परोसूंगा और कम दूंगा, बराबर बांटूंगा। नेजी और विशाल ने चौदह दिन सबको खाना परोसा है, प्रॉपर लगा के डिवाइड करके दिया है, और बाद में इसे वहां भी कलेश कर दिया। रणवीर जी को कुछ नहीं दिखता, उस, उनको सिर्फ एक टारगेट है, मकबूल मकबूल मकबूल।
आखिर में एक बात बहुत इंपॉर्टेंट हाईलाइट करना चाहूँगी जो आज के एपिसोड में आई है कि अरमान मलिक बोल रहा है कि ये जो लड़का आया, क्या नाम है, अदनान, इसके लिए बोल रहा है कि ये बाहर बहुत पिटा है, है ना। अदनान ने वो बात खुद भी बोली है एक दिन पहले, बट अरमान जब ये बात करता है तो बिग बॉस से मैं पूछना चाहूँगी ये बात बाहर की नहीं होती। अगर अरमान मलिक बाहर की ये बातें कर सकता है तो I really hope and wish कि बिग बॉस किसी ऐसे को भेजे जो अरमान की बातें रखे कि वो किस तरीके से तथाकथित बलात्कारी है, कैसे उसने, I guess वो भी मैंने सुना है, अगवा करने की कोशिश करी थी छोटे छोटे बच्चों को। और उसके अलावा एक और कॉल रिकॉर्डिंग हर जगह सर्कुलेट हो रही है जहाँ पे ये बात सामने आ रही है कि कृतिका ने, जिस घर में ये लोग रेंट पे रह रहे थे, पायल, अरमान और कृतिका, उसने एक घर को ये कह के कि हम ओनर है बेच दिया, जबकि वो लोग रेंट पे रह रहे थे, कृतिका, अरमान और पायल।
और उसके बाद जब ओनर आया तो पुलिस आ गई कि भैया ये फ्रॉड करके ये लोग भग गए हैं। और ये इतने सारे केसेस इस पे पेंडिंग चल रहे हैं तो इतना कुछ करने के बाद आज मुझे कोई सवाल भी कर रहा था कि आप क्यों इनको नहीं पसंद करते हो? I guess इतने सारे कारण काफ़ी है ना? नहीं, मेरे लिए तो काफ़ी है। गैरत वाले इंसान के लिए इतने कारण काफ़ी होंगे इस फैमिली की असलियत देखते हुए उनको ना सपोर्ट करने के लिए। अगर फिर भी कोई चाहे सपोर्ट करना तो भैया करो, फिर अपना कर्म खुद भुगतो, यही बोलूँगी, ठीक है? आज के लिए इतना ही। कतई कभी भी नहीं, मैं इस फैमिली को, अरमान, पायल और कृतिका की फैमिली को कभी भी सपोर्ट नहीं कर सकती। पायल भी एक दूसरा अरमान ही है एक तरीके का। तो अगर कभी किसी को लगे कि मुझे सहानुभूति होगी पायल पे, नक्को, नेवर, not gonna happen, ये ज़िंदगी में तो नहीं हो सकता। और दूसरी चीज़ मुझे ये कहनी है कि पायल का ना एक ड्रामा चल रहा है बहुत तगड़े वाला, कि जहर वहर को लेके वो कुछ बना रही थी। अच्छा, आप लोगों को पता है उसने ना व्लॉग का लिंक डाला और उसके बाद क्या कहा, आ, मतलब बहुत हंसी वाली बात थी। मैं इतनी हैरान हुई कि वाह ये है इसके इमोशंस, अपने बच्चों के हवाले से अपने लिए कह रही थी। तो हे गाइस, क्या हम लोग जहर खा लें? इसका लिंक जाके अभी देखिए, व्लॉग अपलोड हो गया है। मतलब आप लोग बताओ क्या टॉपिक है, क्या लेवल ऑफ सीरियसनेस है और क्या कर रही है। मतलब व्यूज ही लेने हैं ना, तो तुम बेशरम अपने बच्चों को बिठा के कभी हाथ जुड़वा के थंबनेल बनाती हो, कभी अस्पताल में उनका थंबनेल, अब ये जहर वाली बात पे कहीं तो जाके रुको, ऊपर वाला नाराज ना हो जाए तुमसे। अरे सॉरी सॉरी, मैं तो भूल गई थी, तुमसे तो ऊपर वाला ज़रूर नाराज़ है। ऐसे ही थोड़ी ना तुम्हें ट्वेंटी फोर सेवन कृतिका दी हुई है। हम थोड़ी देर के लिए, थोड़े महीनों के लिए इसको नहीं सह पा रहे हैं, तुम्हारे तो सिर पे ज़िंदगी भर के लिए मुसल्लत है ये, है ना। तो आज की पॉडकास्ट I hope आपको आला लगी हो। अगर आपको लगी है तो आपको पता है आपको क्या करना है, you have to like share and subscribe to Aaj Ki Chaye. और फरी बच्चों को खाना खिलाते रहिए, जिसमें कैट्स, डॉग्स, गौ माता, बर्ड्स सब आते हैं। यही नहीं, अपने घर आने वाले हर इंसान को जो कोरियर देने आता है या पैकेज देने आता है, उन्हें एक पानी गिलास जरूर पूछेगा, पर अपनी सेफ्टी को मद्देनजर रखते हुए। जय श्री राम, राधे राधे, हरे कृष्णा।